का बहुत-बहुत स्वागत है लगातार पूरा देश आपके बारे में बात कर रहा है आज कल जी सिताराम भागे सुर्धाम की जए सनातन धर्म की जए और I am not बाबा I am धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी तो मैं आपको धिरेंद्र जी कहके बुला सकता हूँ बिल्कुल धिरेंद्र जी शास्त्री जी महराज जी इनसंबोधन से क्योंकि ना तो डाड़ी मूचे न हमने सन्यास लिया है जी वैसे लोग कहते हैं कि आप बहुत हैंडसम लगते हैं और आप आपकी उमर भी सिर्फ 26 साल है तो मैं शुरुआत यहीं से कर लेता हूँ आप सिर्फ 26 साल के हैं 26 साल तो एक ऐसी उमर होती है जो जिस समय योवा हमारे यह सोच रहे होते हैं कि कौन सा स्मार्टफोन लेना है और कौन सी मोटर साइकल करीदनी है और कहां जाकर नौकरी करनी है और आप 26 साल की उमर में ही इतने बड़े स्वामी या बाबा कह लीजिए या गुरुदेव कह लीजिए आपके बहुत सारे नाम है आप यहां तक पहुँच गए तो यह सब हुआ कैसे हमारे बागेशुर धाम की परंपरा में पीड़ी दर पीड़ी दरवाल लग रहा पुझपात दादा गुरु जी भी लगाते थे और दादा जी के पहले वी एक संत थे वो भी लगाते थे तीसरी पीडी में हम सेवा कर रहे हैं तो बच्पन से ही सनातन का जुनून है तो सनातन की बात और सनातन की सेवा कर रहे हैं और अपने इश्ट और सनातन संस्कृती साधियू संतों की तफस्या का प्रचार कर रहे हैं बस यही हमारी एक छोटी कहानी है भाइट ही भाइट है ब्लैक है ही नहीं कुछ लेकिन लोग अब आपकी कहानी में लगातार ब्लैक ढूंड रहे हैं मैंने सुना आपको आपने कहा कि मैं और को इस पश्टी करण अब नहीं देना चाहता है इसके बारे में आपको लगातार जो चुनोतियां मिल रही है लेकिन देश आपसे ये जानना चाहता है कि इसमें कितनी पर बैठेंगे जो गुरू पेड़ना लगेगी हम वो बता देते हैं और बाला जी की क्रपा और संतों की तपस्चा के प्रभाव से वो बात सत्त निकलती है और सत्त को कितनी भी कसोटी पर कसा जाए कितने निव चैनल ने एक्सपोज नहीं किया कितने लोगों ने नहीं किया आज तक बाल टेड़ा कर पाएं क्योंकि हनमान जी की क्रपा और हनमान जी के नाम का प्रचार है जी आप धिरेंदर जी आप खुद को गुरुदेव कहते हैं स्वामी जी भी कहते हैं धर्म गुरु संत तो आपका परिचे क्या है आप हैं कौन ना तो हम कोई संत हैं ना हम कोई श्वामी हैं ना कोई हम मठाधीस हैं बागे सुर्धाम के चरणों के सेवक हैं और स्रीमान जी हम आपको बता दें कि हम एक जिस प्रकार पिता अपने पुत्र के रोग पर भगवान से ईश्वर से डॉक्टरों से लोगों से प्रातना करता दूआ के लिए गुजारिस करता निवेदन करता वैसे ही हम गुरू होने के नाते उस गद्धी की सिवादार होने के नाते बागे सुर पीट के सिवादार होने के नाते और सनातन धर्म के सच्चे सादक होने के नाते और मंत्रों की चिकित्सा को जानने के नाते आने वाले लोगों के लिए उनकी सद्धा को देखकर इशुर से प्राथना करते हैं। देखो भई ये भारत देशे इसमें रिशी मुनियों की परंप्राएं बिविद रही हैं। सचे साधक हैं उनके आधार पर जो हमें गुरु जी ने पेरना दी जो हमें इश्ट पेरना देते हैं। हम वो लिख देते हैं सच निकले या जूट वो व्यक्ति की सद्धा और बालाजी की कृपा। जिसकार आप लोगों की आवाज हम तक हमारी आवाज लोगों तक पहुँचाते हो। जैसे हम अपने इश्ट की जो चेतना तरंग है और लोगों की जो अरजी है वो अपने इश्ट तक इश्ट की तरंग को लोगों तक पहुँचाते हैं। ना आप कुछ हो ना हम कुछ है। देखे जो आप बता रहे हैं ये तो भारत की संस्कृती में जो योगी और मुनी और जो सिद पुरुष हुआ करते थे उनके पास ये शक्ती होती थी ये हम भी सुनते आए हैं। लेकिन आपकी उम्र है सिर्फ 26 साल जितनी आपकी उम्र है उससे दुगना या तिगना तपस्या करने के बाद जो योगी हुआ करते थे हमारे जो रिशी मुनी होते थे तब उनके पास ये शक्ती आती थी कि वो ये सब कर सके हैं। आपकी उम्र ही को टोटल 26 साल है तो आपके पास चमतकार की जो शक्ती है इतनी जल्दी कैसे आई हैं। बहुत अच्छा प्रशन हैं। बहुत बहुत धन्यबाद अच्छा प्रशन है। ये आपसे किसीने पूछा नहीं होगा। लेकिन आज भी दिनना रात बहुत अरे आपकी योगता का क्या कहना I proud of you हमको आप पर बहुत गर्भ है आपकी language से और आपके इसपष्ट प्रश्णों से तो देखो बाकी लोग तो वही घिसे पिटे question करते हैं आप ये जो बीच की नई चीजे ले आए बहुत गदगद कर गई हमको तपस्या तपस्वी हम नहीं है लेकिन दिनना रात तपस्या में ही गुजर रहा नौदस साल की अवस्था से ही हमने बाला जी की सेवा की जब बच्चे खेलना सीखते थे तपसे हमने हनमान चालीसा का पाठ गुरू ने जो पिधान बतराया वो मेडिया पर बताने का विसे नहीं है वो अनभाव का भी सह हो कभी आप आईएगा तो उसको हम आपको बताएगे कि हमने क्या-क्या अपने जीवन ben मुस्कलों को सहा कितना हनमान चालीसा का पाठ किया रातों भर हनमान जी के चरणों में बैठ कर रोई हैं रातों भर हवन किया है उसका ही ये परणाम है जो आज सनातन संस्कृती का जंडा जगए जगए गाड़ा जा रहा है और जो भोले भाले लोगों को धर्मांतरन कर रहे थे छोटी छोटी ट्रिक दिखा कर ऐसे मिशनलियों के मुँपर तमाचा भारत की तिहास में नेशनल चैनलों के सामने कोई इनतरियामी आप हैं इस समय करोड़ों दर्शक आपको देख रहे होंगे क्या आप इस समय कोई हमें चमत कार दिखा सकते हैं? में लिकोई अंतरयामी नहीं है और हम कोई भी अंतरयामी नहीं है ऐसा कोई जो है अंतरयामी होने का अज तक हमने दावा नि की या अंतरयामी शिर्फ परमात्मा है। तो उनके सेवक हैं और हम कोई जादूगर नहीं है कि कोई भी बोले कि आप डमरू बजा दो तो हम चमतकार दिखा दे हम अपने इस्ट से प्राथना करने वाले एक याचक हैं तो हमारे सामने तो जब वो आएगा उसकी सुद्धा दिखेगी हम प्राथना करेंगे वो सनातनी बनेगा हम प्राथना करेंगे हमारे बाला जी उस पर करपा करेंगे लॉजिक सीधा सा है पंडा सीधा सा है जादूगर मेजिसियन थोड़ी है कर डमरू बजाए हाँ भाई आजाओ खेल देख लो अब देखो प्यासा कुआ के पास जाता है कुआ प्यासे के पास नहीं जा आए कोई इसाई धर्म को मानने वाला अगर आपके दर्बार में आए और आप से मदद मांगे तो आप सर्फ सनातनियों के लिए ही मदद करते हैं या अगर कोई इसलाम को मानने वाला भी आपके पास आजाए तो आप उसके लिए उसके लिए उनकी भी मदद करेंगे बिलकूल मानव होने के नाते हमसे तो बहूत मुसलमान भाई भी जुड़े हैं और बहूत कृष्चन बाले लोग भी हमारे पास आते हैं अनपंथों के लोग भी हमारे पास हजारों की तादाद में आते हैं हम गिंती गिनवा देंगे कई दरवारों हैं आप हमारे वो खोजि वो बताईए क्या बोलते हैं अपना नेट का यूटूब यूटूब खोजिएगा यूटूब पर आपको लंबी लिश्ट मिलेगी उसमें कहीं न कहीं मुसल्मान भाई का विचार उद्भाव और वो जो माइक पर बोलते हैं वो बाइट मिल जाएगी आपको आपको भीजव अजीब तरीके की आवाजये निकालने लगते हैं कई बार वो बेहोश हो जाते हैं एक अजीब सा द्रिश्चेव देखने को मिलता है अभी मैं आपको तस्वीर भी अपने दर्शकों को भी मैं दिखा रहा हूं निकालकर अगर हमारे पास वो तस्वीर हैं बहुत देखिए अभी हम तस्वीर दिखा रहे हैं लोग जो हैं वो देखिए जूम रहे हैं कई लोग तरप रहे हैं अपने ही आपको एक दूप मार रहे हैं तो ये इस समय लोगों को क्या हो जाता है ये क्या होता है नकरात्मक और सकरात्मकूर्जा की लड़ाई है हम कुछ नहीं हम पे तो कोई प्रेट चड़ा नहीं है लोगों के ऊपर जो नकरात्मकूर्जा आती है वो जैसे ही भागे सुर्बाला जी के सामने पहुंचती है या हनमान चालीसा की जो चोपाई है भूत पिसाच निकट नहीं आबे महांबीर जब नाम सुनाबे तो अगर पांसो साल पहले लिखा हुआ हनमान चालीसा गलत है तो भूत प्रेत नहीं है और आप हनमान चालीसा को गलत मानते हो तो फिर हमें आपसे बात करने की कोई जरूरत नहीं है और हनमान चालीसा को मानते हो तो उसमें ये च कोई पॉजिटिवी एनर्जी बोल देता है नकरात्मक उर्जा सकारात्मक उर्जा की लड़ाई ही यह हम देहाती लोग है तो प्रेतबाधा बोल देते हैं मैं भी हनुमान चालिसा का पार्ट कर रहा हूं और वर्षों से कर रहा हूं मुझे कंठस्त भी है पर आपके जैसी शक्ति अभी तक मेरे पास नहीं आई है कि मैं लोगों को कोई उनका निदान कर सकूँ लेकिन आपने एक चीज नोट की आपको अब आपको बागे सुधा मान इसाई लोग जो हैं जब ये अपने यहां कोई कंवर्जन कैम्प लगाते हैं लोगों को लिए वहां पर भी हमने इसी तरह का व्यवार लोगों को देखा है वो भी ऐसे ही इसी तरीके से जूमने लगते हैं कुछ-कुछ उनका देखिया वो भी मैं तस्रीव दिखा रहा जी पूरे देश में इसी बात की तो चलता है ये मिशनरियां क्यों की दुकान बंद हो गए ये जोटे भोले भाले लोगों को ट्रिक दिखा करके और चोटे मुटे उपाय करके हमारे गरीबों का सोशन करते हैं उनको धर्म परिवर्तन करवा देते हैं और अपने धर्म को रोका और हमने जब इनको दिखाया कि अपने धर्म में भी ये तागत है मंत्रों में जो तुम धर्म परिवर्तन कर रहे हो ना कटा हरो आजाओ बापिस तो वो फिर साहर शाग है अब उनको डर है कि ये आदमी हमारा सम्मिसन फैल कर देगा इसलिए तो ये जो है हमारे इख प्रेत आत्मा आ गई है वहां पर भी हमें ऐसे देखने को मिल रहा है तो क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जो ये दोनों जगा कॉमन है या प्रेत आत्मा जो आप निकालते हैं भूत प्रेत ये पादरी बागे सुर्धाम का सामना नहीं कर पाएगा कल से आप लगातार टीवी चैनल्स पर इंटर्व्यू दे रहे हैं मैंने आपके बड़े इंटर्व्यू देखे आपने सोचा था कि इतनी जल्दी आपके जो भगते हैं वो तो हैं ही लेकिन आप देश में जो लोग आपको नहीं जानते वो भी आपको जान गए हैं अचान उनको बहुत बहुत धन्यवाद है क्योंकि हम भी अंद्विस्वास के खिलाप हैं और देखो ये आंधी के नाम हैं बात में दम और सक्ती होनी चाहिए अपने मीडिया को मैनेज करके कोई भी नाम फेमस करा सकता है कर सकता है पर अगर दम नहीं होगी तागत नहीं होगी सक चाहिए नहीं होगी बोल्डाउट हो जाएंगे आज पूरे नेसलल मीडिया एक्सपोस करने आई थी आपका चैनल भी तो आया था आपका चैनल ने चूकी उल्टा दिखाया है क्योंकि पता नहीं आपके चैनल को क्या हुआ है जो हमने ललकार कर चुनोती दी थी उसको पत कल हम फिर कहेंगे कि कल आकर के आखों खुली आखों से लोगों को देखना चाहिए आप बीजी रहते हैं तो आपको नहीं बुलाएंगे पर मैं देख रहा था आप बड़े क्रोधित थे मैंने आपके जो वीडियो देखे कल के और आज के बड़े क्रोधित थे आप और बड़ा गुस्सा आपको आ रहा था और आप कह रहे थे कि मैं अपने आपके में नहीं हुआ हम अपनी सक्तियों के उसमें थे लेकर आज हमन से संबंदित आप से सवाल पुछता हूँ आप में और एक पादरी में और एक मौलाना में जो मौलाना जाड़ भूख कर रहा है जो पादरी जो अभी हमने आपको दिखाया वो कर रहा है और आप जो करें तीनों में फर्क क्या है बहुत सुंदर प्रशी बेरी गुट ठैंक यू बरी माच माइडियर आइप राओड आफ यू उसमें और हम में बागे सुधा में यही अंतर है कि देखो हम किसी भी प्रकार का सोशड नहीं करते हम धक्षणा नहीं लेते हम अपने से नहीं जोडते आने वाली चडोत्री को ह पिन साल से निसुलक भंडारा करवाते और दोहजार उन्तीस तक भक्तों के सयोग से चार सो बैट का विसाल कैंसर हॉस्पीटल एंड रिसर्च इंस्टिटूट शेंटर बनवाने जा रहे हैं हम दंगा नहीं फैलाते हम सोशन नहीं करते हम हलाला नहीं करते हम डुबकी के नाम पर भगवान को लिए डराते भी नहीं है हम सिर्फ शुद्धा के नाम पर बाला जी की महमा गाते हैं इतने अंतर हैं इसकी बहुत बड़ी किताब बनेंगी लेकिन वह भी प्रेथ ही निकाल रहे हैं लोगों के अंदर से और लोग जिस तरीके से बेहेव करते हैं वह जा देते हैं आई एम नाट मिरिकल मेन बहुत साधारन उस्वलाद में अचा आपसे यह जानना चाते हैं जब आप अपने दिन की शुरुआत करते हैं जब आप दरवार लगाते होंगे हजारों लोग आते हैं उन मेंसे आप कुछ लोगों को चुनते हैं वो लोग आपके पास आते हैं अपनी समस्या बताते हैं उन लोगों को आप कैसे चुनते हैं पहली बात फिर जब वो लोग आते हैं तो आप उनको कहते हो मुझे पहले से ही पता है कि आपकी समस्या क्या है कागजपार आपने लिखी होती है यह सब आप इसकी तैयारी आप कैसे करते हो मन में पेरना दीजिए तो वो मन में पेरना देते तो भाई अमुक व्यक्ति को बुला लीजिए नीरच को बुला लीजिए धीरच को बुला लीजिए विबेक को बुला लीजिए इनको बुला लीजिए ऐसी मन में पेरना लगती वहां बैठा होगा ऐसे कपड़े पहना होग वाहाँ दिमाग खराब हो गया सबका जी और हमने कह दिया कि आप सब पत्रकारों में से 2 पत्रकार नेसनल चैनल लगेते हमने कह था 2 पत्रकार हमारे सामने भेद दीजिएกा 2 पत्रकारों की अमरी जी लगा देंग। 2 की हमने लगा भी दी ऐसी लगाई आरे जंडा गड़ गया सेनातर का आज की लिंक की जरूर सबको भेच दिए दिखाइएगा आज का दरबार अब मुझे भेच दीजेगा अब मान लिजिए दूसरे तरीके से पूछता हूँ मान लिजिए मैं आपके दरबार में आउए मैं आपके सामने बेठा हूँ आपने मुझे बुलाया और मैं आपके सामने आगया अब आप मेरे जीवन में क्या चल रहा है और क्या होगा आगे ये कैसे पता लगाते हैं अभास होता है देखो हम कोई अंदाजातु लगाते नहीं आभास होता है हम पराथना करते हैं पेन कागज कलम लेते हैं ध्यान में अंदर ही अंदर जाते हैं कि हाँ प्रभू कृपा करो तो सनातन धर्म के उत्थान के लिए जो उन्होंने हमें चेतना तरंग दे रखी है वो तरंग हमें पेरना देती थी हम कलम बद्ध कर देते और कह देते अच्छा प्रभू लाज रखना अपनी भी और हमारी भी और वो सक्त निकलता है बस इतना लॉजिक है यह लॉजिक परे है इसी का नाम तो सिद्धी जो समझ में नाया वही तो चमतका अभी आप लगा सकते हैं ध्यान मेरे बारे में आज से तीस साल पहले कोई कहें कि आप देश बिदेश में बैठे सकते हैं देश बिदेश में बैठे लोगों को वीडियो कॉल पर आप तो रंत बात कर पाएंगे तीस साल पहले यह कोई कहता था तो कहते हैं कितना जूट बाज आदमिया मूरख आदमिया ऐसा होई नहीं सकता यह तो चमतकार होगा लेकर आज सहज है पर देखिए देरेंद जी एक जमाने में जब बारिश होती थी लोग देखिए जब एक आज से सेंकड़ों वर्ष पहले हजारों वर्ष पहले जब बारिश होती थी तो उसे भी लोग चमतकार समझते थे सूरे ग्रेन होता था उसे भी चमतकार समझते थे दिन और रात सुभा और शाम जब रात होती है उसे भी चमतकार समझते थे बाद में ये पता चला धीरे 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 कि ये चमतकार नहीं ये विज्ञान है इसके पीछे विज्ञान है तो आपकी जो कला है आपकी जो शक्ति इसके पीछे क्या विज्ञान है, मनोविज्ञान है, धर्म है, आस्था है, अंधविश्वास है, क्या है। गुड का खट्टा मीठा का स्वाद नहीं पता लगा सकते हैं। उसी प्रकार ये पराविज्ञान है हमारे प्यारे माई डियर। एक मोकुट ऐसा लगाया हुआ है जैसे एक जमाने में मराठी जो मराठा राजा लगाया करते थे। तो इसके पीछे आपका क्या मनुवज्ञान है कि आप जो इस तरीके से अपने आपको प्रस्तुत करते हैं। जबकि जो सादू संथ होते हैं वो तो बहुत सिंपल रहते है सरल भाव से रहते हैं। वो हैं अकंबल पहन लिए अब क्या गलती कर दी यार भई ठंड लगती है तो कंबल ना पहने क्या करें मर जाए क्या ने हमें देखिए राहूल गांधी पूरी सर्दियों में बिना राहूल गांधी टी-शर्ट पहन के घूम रहे हैं और वो कह रहे हैं मैं तपस्वी हूँ तपस्वी को कभी सर्दी नहीं लगती है अध्यात्मी की बात कीजेगा अध्यात्मी की बात कीजेगा सौरी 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 कोई राजनेतिक मुद्धा पर बात मैं तो राजनीती कहीं नहीं रहा हूँ कि राहूल गांधी भी तो एक तपस्वी है उनको सर्दी नहीं लग रह आप पॉलिटीशन तो नहीं है लेकिन पॉलिटीशन आपके बहुत सारे पॉलिटीशन आपके शिष्षे हैं आपके जो विरोधी हैं उन्हें ये बात भी बुरी लगती है कि बहुत सारे नेता आपके शिष्षे हैं बहुत सारे जो सरकार में बैठे बैठे बड़े जो और वो तब मिलता है जब कोई धर्म गुरू नेताओं के साथ बहुत करीब आजाता है। अब किसी को अगर जलन हो रही हो तो वो विदेशी नेता बना लें। अगर किसी की जल रही है तो मिर्चा लगना चाहिए इसमें क्या बुराई है माइडिया। आपको लगता है आपकी जान को खत्रा है। यह जो प्रपंच हो रहा है हमाएं अब देखो मरना बार बार है नहीं है एक बार बचना नहीं है। बहुत सचंद आदमी और बहुत दिल खोल कर बोलते हैं। वाकि जो होना है वो तो होना ही है लेकर पीछे तो लगे है। यह भी नहीं कह सकते कि नहीं लगे। छतारी में हमने घोशना कर दी थी इस सड़ेंत्र जो आभी आप लोग लेके बैठे हैं। देवेंदर फडनवीस आपके सामने हैं। डेपुटी सीम महराष्ट के पूरु मुख्य मंतरी। हमने नितिन गडकरी की भी फोटो देखी। मनोज तिवारी भी आपके सामने हैं। बात कर रहे हैं। तो इससे ऐसा लगता है कि अब आप देश के शक्ति शाली लोगों के साथ आपका उठना बैठना हो गया है। हमारा पहले से उठना बैठना सक्ति शाली स्री हनवान जी के साथ है यह भूल गया आप। हाँ हाँ पूरे आलाब बल के मेनेज्मेंट गुरू लौड हन्वान के साथ हमारा उठना बैठना है जारा साल की अवस्ता से वो दिखाई यह जरा फोटू आप लोगों की समस्याओं का निदान करते हैं पर्सनल समस्याओं जो लोगों बहुत अच्छा ये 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 भी बहुत अच्छा देखो कोई अरजी लगाता है तो हम उस आधार पर जैसे हमाई पास राजनितिक गलोग आते तो बुझते हैं प्रदेश का हाल क्या होगा तो हम बता देते हैं ऐसे ऐसे संयोग बन रहे हैं हम कोई आयम नौट भविस्वक्ता हम कोई जोतसाचार नहीं हम भविस्वक्ता नहीं हमें जैसी पेड़ना लगती हैं बता देते हैं भविया ऐसा होगा अब कोई अरजी ना लगा है तो हमारी बात को कौन सुनने वाला है कौन हमारी बात को इतना सुनेगा और कौन नियम मानेगा कौन नियम करेगा कौन आए तो बनाओ, गलत थोड़ी है, हर बार हम सनातनी, हिंदू ही क्यों टारेट, हर बार हम संत ही क्यों और आपके बलेकनभाइट से कहेंगे, कि जो हमारा आपने black and white लिया है पादरी का क्यों नहीं लेते हो उसके चर्च में जाकर नहीं हम उनका भी करेंगे और मैंने तो आपसे पादरीयों के बारे में और मौलानाओं के बारे में जितने सवाल मैंने आपसे पूछे हैं किसी नहीं पूछे होंगे किसी नहीं पूछे हैं और हम आपसे बहुत खुछे हैं हमना कहा ना तीन बार हम आपकी तारीब कर चुके हैं बहुत सहज हैं आप बहुत अच्छे हैं और आपके black and white को देखना चाहिए लोगों को I support you पर आप हमारा भी support करिये सनातन का जी नहीं देखिए हमारा स्वामी जी हमारा हमारा जो करतव्य है वो है black और white अब आप अपनी बात कहने के लिए अपनी पैरवी करने के लिए swim बैठे हैं अब आप मेरे उपर या आज तक के उपर आरोप नहीं लगा सकते की मेरी बात सही नहीं आए अब आप swim अपने spokesperson है swim अपने प्रवक्ता हैं अज गलत किया है आज तक नहीं दिखाया है अब देखिए अब वो सारी चीज़ें अब लोगों के सामने आ जाएंगी और हम आपसे जानना चाहते हैं कि क्या एक धर्म गुरु को फिल्मों के बारे में बोलना चाहिए शारु खान के बारे में बोलना चाहिए एक धर्म गुरु को क्या आप छोटी छोटी इंचे जो जो सनातन के खिलाब बोलेगा चाहिए वो फिल्मे वालों हो चाहिए वो राजनेता हो हमने सिक्षा मंत्री के खिलाब भी बोला बिहार के उस पर बात क्यों नहीं कि जो जो सनातन का ब्रोद करेगा हम उसके खिलाब बोलेंगे अगर ये दंगाई है अगर ये भड़का हुए तो ये होते रहना चाहिए इतना खौप बहुत जरूरी है तो ये आरोप आप इसका मतलब सही है आपके उपर जो लोग कहते हैं कि आप हिंदूओं को जो आते हैं महाँ पर उनको भड़काते हैं एक जुट करते हैं लोगों को समझ में भड़काना आता है जो हिंदू नहीं है उनको भड़काना आता है किसी को कल तक हम पाकरणी न जरा रहे थे जब आज हम ने ठोक दिया ठेकाने लगा दिया सो बुद्धी ठेकाने लग गई पूरी नेस्रल नीज मीडिया के साब ने अपनी अपनी जब तक हम को समझा नहीं तब तक वह ऐसाथ समझेंगे बहुत सारे लोग आपको सोशल मीडिया का स्वामी भी कहते हैं क्योंकि अब आप यूट्यूब पर बड़े अक्टिव हैं इंस्टाग्राम पर आपके लगातार वीडियो चलते जा रहे हैं और ये एक नई तरह की जो एक रांती है जिसमें हम ये देख रहे हैं कि धर्म गु भी अब आश्रमों से बाहर निकल कर सोशल मीडिया पर आगए मुबाइल फोन पर आगए लोग आपको मुबाइल फोन पर देख रहे हैं यह अपने आप हो रहा है दिरेंद्र जी यह आपके पास कोई सोशल मीडिया टीम है जो आपको रोज वाइरल करती है एक दूसरे में नहीं जो अब ये जो डो तीन दिन से आपको लेकर विवाद हुआ है अब इसके बाद से आपको ऐसा लगता है कि ये एक तरीके से नया जीवन अब शुरू हो रहा है रोज आपके टीवी पर इतने इंटर्व्यूज अब आपने दिये इस गड़ में 20 नेशनल चैनल आए उनके सामने भी हमने दिखा दिया कि अब आप उठाला हो हम खुलना चैलेंज देते हैं ललकार कर देते हैं अजब भी भूंकी खाने हो उन लोगों ने भी सक्त माना मतलब आप लोग तो आपकी भूंका नहीं है आपकी भूंका तो सक्त को नहीं है बहुत चाहता हूं उस पर टाइम बरबाद नहीं करना बहुत बहुत धन्यवाद अब हम दो एक सवाल आखरी सवाल आपसे पूछना चाहता हूं आपने गाइड फिल्म देखी है जी नहीं हमने नहीं देखी है तो गाइड फिल्म में स्वामी जी एक गाइड फिल्म थी जिसके नायक थे देवानन्द बहुत मशूर हीरो थे उसमें दिखाया यह गया है कि जो उसका जो मुख्य किरदार है वो सूखा पड़ा हुआ एक गाउं में और वो बारिश नहीं हो प रहते हैं और लोगों को विश्वास इतना हो जाता है उस व्यक्ति के उपर कि वो वाकई तपस्वी बन जाता है और फिर वो अपनी जान दे देता है इस उसके लिए आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ भी ऐसा ही हुआ आपका जो बच्पन है बड़ा संगर्शों से बीत बहुत गरीबी में आपने अपना बच्पन बिताया अभी भी आप मैं तो यह कहूँगा कि अभी युवा ही हैं आप और यह जो विश्वास का जो पूरा जो इको सिस्टम है इस पर आप बेसिकली लोगों के साथ समवाद कर रहे हैं चाहे हनुमान जी आपके साथ हो या न हूं लेकिन एक विश्वास जब बन जाता है लोगों का आपके ऊपर तो फिर वो शक्ति अपने आप ही एक अलग दिशा में जाने लगती है लोगों की सुद्धा की सुद्धा टूटती और बंती रहती है लोग स्थर नहीं रहे किसी के नहीं दूश्री बात इस विश्वे पर हमारा सिर्फ यही कहना है कि हमने कभी अपने से लोगों को नहीं जोड़ा लोगों की बाहें पकड़कर हैनमाजी से जोड़ा अगर यह गलत है तो क्या कहते हैं बस हम ना कोई तपस्वी है ना हम कोई बहुत साधारन भासा में बूलें कि बहुत बड़े चमतकारी है साधारन इंसान है लोगों की निष्ठा ही चमतकार है अब आपकी बात का यही जवाब आप चाहते हैं तो बस वही जवाब हम दे देते हैं लोगों की शुद्धा ही उनका चमतकार है बहुत बहुत धन्यवाद दिरेन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए और उम्मीद करते हैं कि आपके आलोचक जो हैं उन्हें आपके जवाब मिल गए होंगे और बाकी देश की जनता के उपर छोड़ते हैं क्योंकि जैसे मैंने आपके कहा आप सबसे बड़े अपने प्रवक् अरे अब आपकी बारे में क्या करना सामने कर देंगे इस पर तो यह हो जाएगा कि कंट्रोवर्सी हो जाएगी कुछ उटा निकल जाएगा मुझसे जी तो कंट्रोवर्सी तो खेर ठीक है विवादों की आपको आदत पड़ गई होगी अब तक तो और इसका मतलब यह है कि आपके अगर दुश्मन बढ़ रहे हैं इसका मतलब आपके शिश्यों की संख्या बढ़ रही है इसलिए आपके दुश्मन भी बढ़ रहे हैं अहां बहुत गजब की बात बाला जी के समर्दक बढ़ रहे हैं दिरियन जी बहुत बहुत शुक्री आम से बात करने के लिए Thank you very much. You are a good speaker. जैश्याराम सनातन धर्म की जैन.